Hello everyone, welcome back. कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे, घर पे होंगे और सेफ होंगे। Dear student, Selector'S Batch का हमारा फोर्थ डे है आज। तीन दिन आप काफ़ी ज़्यादा प्रोडक्टिव रहे और आशा करते हैं कि जितने भी वीडियोस मैंने आपको अभी तक प्रोवाइड कराए हैं उन सभी के सभी वीडियोस को आप लोगों ने ज़रूर से ज़रूर देख लिया होगा। डियर स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम आपके सिलेबस की फिजिक्स के फर्स्ट चैप्टर, जिसका नाम मापन या मेजरमेंट है, के मोस्ट ट्वेंटी इंपॉर्टेंट Question के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। यह जो Question यहाँ पर हमने सेलेक्ट किया है उसमें न्यूमेरिकल्स भी हैं और थ्योरेटिकल क्वेश्चंस भी हैं। सो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, खूब ध्यान से सभी Question को हमारे साथ सॉल्व करने का प्रयास करिएगा और वीडियो के लास्ट में ये ज़रूर से ज़रूर बताइएगा कि इन ट्वेंटी Question में से आपके कितने Question करेक्ट हुए हैं। चलिए बच्चों, फिर हम स्टार्ट करते हैं, बढ़ते हैं अपने फर्स्ट Question की तरफ। फर्स्ट Question आपको स्क्रीन पे दिखेगा। डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पर जो क्वेश्चंस हैं वो हिंदी और इंग्लिश दोनों में हमने लिख रखा है, सो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। चलिए फर्स्ट Question की तरफ फटाफट से बढ़ते हैं। Question बोल रहा है बच्चों, बालू के एक कण की त्रिज्या 1.6 point six into ten to the power minus four metre है। इस कण की त्रिज्या एंगस्ट्राम में होगी। एक पार्टिकल है जिसकी रेडियस, देखो इंग्लिश में लिखा है Question, the radius of a sand particle is 1.6 point six into ten to the power minus four metre, its value is angstrom. कैसे चेंज करेंगे सर? आपको सबसे पहले ये पता होना चाहिए कि एक मीटर जो होता है उसमें कितने एंगस्ट्राम होते हैं। तो एक मीटर में बच्चों ten to the power ten angstrom होता है। ये आपको शायद पता होगा कि एक मीटर में ten to the power ten angstrom होते हैं। तो आपको कितने को चेंज करना है बच्चों, one point six into ten to the power minus four metre को चेंज करना है। तो क्या करोगे आप इसके लिए, ये इक्वल हो जाएगा one point six into ten to the power minus four multiplied by ten to the power ten, यही तो होगा। इसको आप मल्टीप्लाई करोगे तो बस चार घात दस में से घट जाएगी तो छः घात बचेगी, मतलब ये हो जाएगा आपका one point six into ten to the power six angstrom. Clear हो गई बातें? मीन्स आपका आंसर क्या होगा सर कि one point six into ten to the power minus four metre जो है one point six into ten to the power six जो है एंगस्ट्राम के इक्वल हो जाएगा। क्लियर है बातें? तो कौन सा ऑप्शन बच्चों करेक्ट हो जाएगा यहाँ पर?
आपका जो है ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। समझ में आ रही है बातें आप लोगों को? चलिए नेक्स्ट Question की तरफ बढ़ते हैं बच्चों, जो हमारा Question नंबर सेकंड होगा। बहुत ही आराम से सभी के सभी Question को खूब ध्यान से आप लोग समझते चलेंगे, क्योंकि सभी के सभी Question बच्चों बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं और Question को ज़रूर से ज़रूर नोट कर लीजिएगा। और वीडियो के लास्ट में ये बताना बिल्कुल आप नहीं भूलेंगे कि कितना Question आपको आ रहा था, क्योंकि उसी से आइडिया लग पाता है कि आपकी प्रिपरेशन किस लेवल पे चल रही है। बातें समझ में आ रही है बच्चों? चलो सेकंड Question है, कह रहा है एक मिनट में माइक्रो सेकेंड होते हैं। बच्चों एक मिनट में माइक्रो सेकेंड, एक सेकेंड में माइक्रो सेकेंड नहीं पूछ रहा, इस चीज़ को ध्यान रखो। एक मिनट में कितने माइक्रो सेकेंड होते हैं आपसे पूछ रहा है। देखो बच्चों सबसे पहले आपको करना क्या होगा, यहाँ मिनट को सेकेंड में चेंज करना होगा। एक मिनट बराबर कितना सेकेंड होता है भैया? साठ सेकेंड होता है, सबको पता है, ठीक है। अब एक सेकेंड में कितने माइक्रो सेकेंड होते हैं, देखो एक सेकेंड में दस की घात छः माइक्रो सेकेंड होगा। कितना होगा बच्चों? दस की घात छः माइक्रो सेकेंड वहां पर आपका हो जाएगा। तो आपको एक मिनट अर्थात साठ सेकंड में पता करना तो कितना हो जाएगा, साठ गुणे दस की घात six, sixty into ten to the power six, ठीक है। इसको सॉल्व करोगे तो इसको आप लिख सकते हो six into ten to the power seven, यही आ जाएगा micro second. Six into ten to the power seven micro second means option number B यहाँ पर जो होगा बच्चों करेक्ट हो जाएगा। Micro second in one minute, one minute में कितने माइक्रो सेकेंड होते हैं पता करना था। हमें पता है कि एक सेकेंड जो होता है वो ten to the power six micro second के इक्वल होता है और एक मिनट में साठ सेकेंड होते हैं, तो हमें एक मिनट पता करना था, सिक्सटी से हमने मल्टीप्लाई कर दिया और ये ऑप्शन हमको यहाँ पर मिल जाएगा। तो ऑप्शन नंबर बी बच्चों यहाँ पर आपका क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है बातें? चलिए नेक्स्ट Question की तरफ बढ़ते हैं, जो हमारा Question नंबर बच्चों क्या है, थ्री है। देखो यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छे अच्छे Question देखने के लिए मिलेंगे बच्चों, और सभी के सभी Question ना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, खूब ध्यान से सभी को आप समझिएगा, ठीक है। चलो देखो, कह रहा है एक जीवाणु का आकार एक माइक्रॉन है। ध्यान सुनो बच्चों, कितना है, एक माइक्रोन है, ठीक है। कह रहे हैं एक मीटर लंबाई में एक जीवाणु का आकार एक माइक्रॉन है, एक मीटर लंबाई में जीवाणु की संख्या होगी, the size of one virus, ठीक है। वायरस नहीं, यहाँ पे बैक्टीरिया कह सकते हैं आप लोग, लेकिन उससे कोई मतलब नहीं है। One bacteria is one micron, the number of bacterias या वायरस इन वन मीटर लेंथ। मतलब एक जो, एक जो हमारा वायरस है या एक जो हमारा बैक्टीरिया है वो कितना स्पेस लेता है। एक बैक्टीरिया जो है बच्चों, एक बैक्टीरिया की अगर हम बात कर रहे हैं तो वो कितना ले रहा है, वन माइक्रॉन ले रहा है, वन माइक्रॉन ले रहा है। ध्यान सुनिएगा, एक माइक्रॉन वो ले रहा है। अब हमें ये पता होना चाहिए कि एक माइक्रॉन में कितना मीटर होता है। तो बच्चों आपको पता होगा कि एक माइक्रॉन जो है, एक माइक्रॉन जो है वो ten to the power minus six metre के इक्वल होता है। ध्यान सुनो बच्चों, ten to the power minus six metre के इक्वल होता है। अब हमारे पास कुल कितना जगह है, एक मीटर। तो एक मीटर में कितने आ सकते हैं भाई, इसके लिए हमें एक मीटर को ten to the power minus six से डिवाइड करना पड़ेगा। भाई एक हमारा जो बैक्टीरिया है, एक जो जीवाणु है, वो ten to the power minus six metre space लेता है। हमारे पास कुल कितना स्पेस है, एक मीटर। तो वन को हम टेन पावर सिक्स से डिवाइड करेंगे तो जा करके टेन की पावर प्लस सिक्स हो जाएगा। मीन्स इतने बैक्टीरिया वहाँ पर आ सकते हैं। मीन्स यहाँ पर बच्चों आपका ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो करेक्ट हो जाएगा। मीन्स यहाँ पर आप देख रहे हैं जो क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, इसमें मुख्य रूप से आपको यूनिट के बारे में नॉलेज होना चाहिए कि एक एंगस्ट्राम में कितने मीटर होते हैं, एक माइक्रोन में कितने मीटर होते हैं, जो हम यहाँ पर बताते चल रहे हैं और उसको आपको नोट कर लेना है, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल हो रही हैं कि वन माइक्रोन जो है वो ten to the power minus six metre के इक्वल होता है। अब इसी के उल्टा लिखना चाहो तो एक मीटर जो होगा वो ten to the power plus six micron के इक्वल हो जाता है। तो ये सारी यूनिट्स आपको जब पता होंगी तो आपको क्वेश्चन को सॉल्व करने में बच्चों प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो हमारा बच्चों क्वेश्चन नंबर फोर है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर देखिएगा, हाइड्रोजन परमाणु में इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर ten to the power minus six, ध्यान दो, ten to the power minus six nano second में चक्कर लगाता है। इलेक्ट्रॉन एक सेकेंड में चक्कर लगाता है। ध्यान सुनो, क्वेश्चन क्या है कि एक इलेक्ट्रॉन है वो न्यूक्लियस के चारों तरफ रिवॉल्व कर रहा है और ten to the power minus six nano second में एक चक्कर कंप्लीट कर लेता है। तो एक सेकेंड में वो कितना चक्कर कंप्लीट करेगा, ये आप लोगों से यहाँ पर पूछा जा रहा है। तो कैसे आप इसको सॉल्व करेंगे, आपको पता होना चाहिए बच्चों कि ten to the power minus six nano second की बात हो रही है और अगर हम घूमने में लगा समय की बात करें तो माइनस सिक्स है। आपको एक सेकेंड में पता करना है तो आप इसको कैसे पता करेंगे बच्चों, थोड़ा सा आप दिमाग लगाइएगा। इस क्वेश्चन को हम आपके टास्क में रखना है क्योंकि अभी नैनो सेकेंड का यूज एक बार आप लोग कर चुके हैं, ठीक है। फोर को आज के टास्क में आप रखिए और इसको आप लोग खुद से सॉल्व करके मुझे बताइएगा कि इसका आंसर कितना आएगा, ठीक है बच्चों। चलो हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
जो हमारा Question नंबर फाइव है, कह रहे बच्चों किसी तारे से पृथ्वी तक प्रकाश के आने में पाँच वर्ष लगते हैं, तारे की पृथ्वी से दूरी किलोमीटर में होगी। The light comes from star to earth in five years, the distance between star and the earth. देखो बच्चों, कह रहा है कि तारे से पृथ्वी तक लाइट के आने में पाँच साल लग जाते हैं, ठीक है। तो कह रहे हैं कि वहां से यहां तक की दूरी, माने तारे से पृथ्वी की दूरी आपको बतानी है। देखो कैसे सॉल्व करेंगे बच्चों इसको हम लोग। देखो आपको पता है कि दूरी जो होती है, दूरी को निकालने का जो सूत्र है आपके पास वो सिंपल है, चाल और गुणे में कितना बच्चों समय, चाल गुणे समय, ये होता है आपका दूरी निकालने का सूत्र। तो चाल तो प्रकाश की फिक्स है तीन गुणे दस की घात आठ, समय कितना लगता है पाँच वर्ष। ध्यान दो, समय कितना लगता है पाँच वर्ष। अब पाँच वर्ष को आपको सेकंड में बताना है, तो पहले पाँच साल गुणा किए, पाँच साल में कितना दिन होता है, माने एक साल में कितना दिन होता है तीन सौ पैंसठ, तो तीन सौ पैंसठ से गुणा कर दो, और गुणे फिर एक दिन में कितना घंटा होता है चौबीस, फिर साठ से गुणा करो मिनट हो गया, फिर साठ से गुणा करो सेकंड। जब इस पूरे को बच्चों आप गुणा कर लोगे तब जा कर के आपको वहां पर आंसर आपको मिल जाएगा। तो इसको आप गुणा करके देखेंगे तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा बच्चों आपका करेक्ट होगा, चार दशमलव सात तीन गुणे दस की घात तेरह। ठीक है, समझ में आया? बहुत ही आसान सा क्वेश्चन था, दूरी बराबर चाल गुणे समय। यहाँ पर आपको पता क्या क्या होना चाहिए, प्रकाश की चाल पता होनी चाहिए, एक दिन में कितने घंटे होते हैं, एक घंटे में कितना मिनट होता है, एक मिनट में कितना सेकंड होता है, बस उसी लॉजिक का यूज किया गया और क्वेश्चन हमारा सिंप्लीफाई हो गया। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं बच्चों, जो हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स है। कह रहा है बच्चों एक माइक्रोन में एंगस्ट्राम की संख्या होती है, number of angstrom in one micron. ध्यान सुनो बच्चों, क्वेश्चन क्या है, एक माइक्रोन में कितने एंगस्ट्राम होते हैं ये बताइए आप लोग फटाफट से। तो बच्चों यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए आपका जो होगा वो करेक्ट हो जाएगा, ten to the power four. कितना हो जाएगा बच्चों, ten to the power four angstrom एक माइक्रोन में होते हैं। तो इस तरीके से आपका ऑप्शन नंबर ए जो होगा यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, समझ में आ रही है बच्चे बात आपको, कोई दिक्कत तो नहीं है? सारे क्वेश्चन आपको आराम से समझ में आ रहे होंगे, क्योंकि वन मीटर इक्वल टू आपको पता है ten to the power minus six micron होता है, और उसके बाद angstrom ten to the power minus ten होता है, तो चार का डिफरेंस वहाँ पर हो ही रहा है। तो वही आपका ऑप्शन नंबर यहाँ ना आपको भी सिखाया गया था, ten to the power minus ten angstrom हो जाता है, और ये जो है ten to the power minus six जो है माइक्रॉन हो जाता है। तो देखो कितनी घात का अंतर है, चार का ही ना, तो वही ten to the power four जो है आपका ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
जो हमारा Question नंबर सेवन है बच्चों, कह रहे एंगस्ट्राम किस भौतिक राशि का मात्रक है? The physical quantity of angstrom means the unit, यहाँ पर पूछना है, पूछ रहा है आपसे कि एंगस्ट्राम जो है, ठीक है, एंगस्ट्राम जो है किस फिजिकल क्वांटिटी का यूनिट है, ठीक है। Angstrom is unit of physical quantity, किस फिजिकल क्वांटिटी को मेजर करता है बच्चों एंगस्ट्राम? विद्युत धारा, वेलोसिटी ऑफ साउंड, प्रकाश की तरंग दैर्ध्य, वेवलेंथ ऑफ लाइट, प्रकाश के वेग, velocity of light, none of these. बताओ भैया एंगस्ट्राम किसको नापता है? एंगस्ट्राम जो है बच्चों वेवलेंथ को नापता है ना। ऑप्शन नंबर यहाँ पर आपका बी जो होगा वो करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, समझ में आ रहा है। ऑप्शन नंबर बी बच्चों यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। चलो नेक्स्ट Question की तरफ बढ़ते हैं, जो हमारा Question नंबर एट है बच्चों। कह रहा है केल्विन किस राशि का मात्रक है? केल्विन जो है बच्चों वो किस राशि का मात्रक है? मीन्स केल्विन में क्या मेजर किया जाता है? सबको पता है केल्विन में टेम्परेचर मेजर किया जाता है। Kelvin is the unit of which quantity, ठीक है, किस क्वांटिटी की जो यूनिट है वो केल्विन है, यहाँ पर ऐसा पूछा जा रहा है। पहला ऑप्शन है विद्युत धारा का, मीन्स इलेक्ट्रिक करंट का। बी ऑप्शन है टेम्परेचर अर्थात ताप का। सी ऑप्शन है ज्योति तीव्रता का, ल्यूमिनस इंटेंसिटी का। डी है बच्चों ऊष्मा अर्थात हीट का। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर बी ताप का जो है वो करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट Question तरफ बढ़ते हैं बच्चों हम लोग। नेक्स्ट Question नंबर हमारा कौन सा है, नाइन है। कह रहा है एक नैनोमीटर तुल्य है। एक नैनोमीटर जो है बच्चों वो किसके बराबर होता है? Ten to the power six M M के, ten to the power minus six centimetre के, ten to the power minus seven centimetre के, ten to the power minus nine centimetre के। तो ये तो आपको पता ही होगा बच्चों, यहाँ पर आपका नाइन वाले में ऑप्शन नंबर सी जो है वो करेक्ट हो जाना चाहिए। Question नंबर नाइन में option number C ten to the power minus seven centimetre बच्चों आपका करेक्ट होना चाहिए। समझ में आ रही है बातें आप लोगों को, कोई दिक्कत तो नहीं है भाई? सारे के सारे Question में आपको कहीं पर भी कोई डाउट होगा तो आप हमारे साथ ज़रूर से ज़रूर डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। अभी तक Question नंबर नाइन तक हम लोग पहुंच चुके हैं। चलिए बढ़ते हैं हम लोग Question नंबर टेन की तरफ। एक कण सत्रह सेकेंड में बारह सौ साठ मीटर दूरी तय करता है, उचित सार्थक अंकों में इस कण की चाल ज्ञात कीजिए। बच्चों चाल ज्ञात करनी है आप लोगों को। A particle travels 1260 metre distance in seven second, speed of particles in appropriate magniful number. माने इसका आपको क्या करना है, सार्थक अंक ज्ञात करना है। तो आपको करना क्या होगा, सबसे पहले तो बच्चों इसकी चाल ज्ञात करनी होगी, समझिएगा ध्यान से।
इसकी सबसे पहले हमें क्या ज्ञात करनी होगी बच्चों, चाल। चाल निकालने का सूत्र क्या होता है भाई, चाल बराबर दूरी बटे समय होता है। ध्यान समझो बच्चों, चाल बराबर दूरी बटे समय होता है। तो दूरी कितनी तर कर रहा है, 1260 और बटे समय कितना लग रहा है, 17। जब 1260 को 17 से भाग दोगे तो चौहत्तर दशमलव एक एक आपको यहाँ पर प्राप्त हो जाएगा। ठीक है, अब इसी में आपको सार्थक अंक का मान पूछ रहा है, तो सार्थक अंक में जो कण की चाल होगी बेटा वो 74 मीटर पर सेकंड ली जाएगी, क्योंकि समय की माप केवल दो सार्थक अंक होती है। जो समय की माप होती है वो केवल दो सार्थक अंकों तक ही की जाती है, अतः कण की चाल में केवल दो ही सार्थक अंक होंगे। कितने सार्थक? दो सार्थक अंक हुए तो ये चौहत्तर दशमलव एक एक जो आ रहा है बच्चों, इसको केवल और केवल कितना लिया जाएगा, 74 लिया जाएगा। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा आपका यहाँ पर क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा। समझ में आ रही है बातें ना। चलिए नेक्स्ट Question की तरफ बढ़ते हैं, जो हमारा Question नंबर 11 है। Question नंबर 11 की तरफ बढ़िए बच्चों, इसको भी समझने का प्रयास करिए आप लोग। कह रहा है एक घन की भुजा 1.2 सेंटीमीटर मापी गई, घन का आयतन शुद्ध सार्थक अंक में बताइए। The side of cube is measure 1.2 centimetre, find the volume of cube in pure magnifying number. आपको क्या करना है, सबसे पहले बच्चों इसका आयतन निकालना है। ठीक है, आयतन कैसे निकालोगे, देखो आयतन को निकालने का सूत्र होगा आपका भुजा की घात 3। ध्यान समझ लीजिएगा सभी लोग। आयतन जो होता है बच्चों घन का, उसका फार्मूला होता है ए की पावर 3। तो आपको करना पड़ेगा 1.2 की पावर 3। जब 1.2 की पावर 3 करोगे तो इसकी वैल्यू आएगी 1.728 सेंटीमीटर क्यूब। अब जो सेंटीमीटर में जब उसको नापा जाता है बच्चों, तो सेंटीमीटर केवल एक ही अंक तक सार्थक माना जाता है। हम्म? या घन की भुजा जो 1.2 सेंटीमीटर लिखी गई थी तो उसमें सेंटीमीटर में हम केवल दशमलव के एक अंक तक ही जाते हैं। तो यहाँ पर जो इतने अंक आ रहे हैं उसमें से हमें केवल एक अंक लेना होगा, माने 1.7 सेंटीमीटर केवल लिखा जाएगा। ठीक है, तो 1.7 सेंटीमीटर जो आया है वो आपका करेक्ट आंसर होगा, मीन्स ऑप्शन नंबर बी जो होगा बच्चों आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, सार्थक अंक यहाँ पर आप बोल सकते हैं जो घन की जो भुजा थी 1.2 में दो ही सार्थक अंक हैं, इसलिए आयतन जब निकालोगे तो उतने ही सार्थक अंक आपको आयतन में भी लेने पड़ेंगे। जितने अंक आपको भुजा में दी गई थी उतने ही अंकों में आपको आयतन पर भी यहाँ पर चर्चा करनी होगी। तो इसलिए बच्चों यहाँ पर क्या होगा, 1.7 आपका करेक्ट होगा। ठीक है, 1.728 मल्टीप्लाई करने पर आएगा, लेकिन दो ही अंक वहां पर लिए जाएंगे, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलो नेक्स्ट Question पर बढ़ते हैं। जो हमारा Question नंबर 12 है, कह रहा है कि प्रकाश वर्ष मात्रक है।
प्रकाश वर्ष किसका मात्रक है? सबको पता है इसके बारे में बच्चों कि प्रकाश वर्ष जो है वो दूरी का बड़ा मात्रक है। सो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए जो होगा आपका वो करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट Question की तरफ बढ़ो बच्चों। Question नंबर थर्टीन, लीटर किस पद्धति का मात्रक है? लीटर, लीटर जो है वो किस पद्धति का मात्रक है पूछा जा रहा है बच्चों कि मीटरी, एमकेएस, ब्रिटिश, भारतीय। तो बच्चों मीटरी पद्धति का, ठीक है, याद रखिएगा आप लोग हमेशा के लिए कि लीटर जो होता है वो मीटरी पद्धति का मात्रक है, ठीक है। किसका? मीटरी पद्धति का मात्रक है। मीन्स ऑप्शन नंबर ए जो होगा आपका यहाँ पर ये करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट Question देखते हैं बच्चों। Question नंबर फोर्टीन है, कह रहे एम्पियर विद्युत धारा का मात्रक है किस पद्धति में? सीजीएस पद्धति में, ठीक है, एफपीएस पद्धति में, एसआई पद्धति में, एमकेएस पद्धति में। बताओ भाई किस पद्धति में? जो हमारा एसआई यूनिट होती है इलेक्ट्रिक करंट की वो क्या होती है? एम्पियर ही तो होती है, ठीक है। इसलिए Question नंबर फोर्टीन जो है बच्चों इसमें आपका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होना चाहिए कि एसआई यूनिट है। जो इलेक्ट्रिक करंट की एसआई यूनिट होती है वो एम्पियर होती है, इसलिए बच्चों यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी जो होगा आपका वो करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट Question की तरफ बढ़ते हैं। कह रहे बच्चों एक इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान इतना ग्राम है, एक ग्राम में इलेक्ट्रॉन होंगे। इसको आप लोग सॉल्व करेंगे, बहुत ही आसान सा Question है, आप कर सकते हैं इसको। देख लीजिएगा Question बच्चों, इसको नोट करके और कमेंट्स में जाकर के मुझे बताइए, कुछ आप लोग भी करेंगे तो फिर ज़्यादा मजा आएगी ना। चलो भाई, वर्नियर कैलिपर्स का अल्पतमाप क्या होता है? बैरियर, बैनियर जो कैलिपर्स होता है उसका अल्पतमांक जो होता है बच्चों वो 0.02 mm होता है, ठीक है, 0.02 mm होता है। आपको इसको याद रखना है। ऑप्शन नंबर बी जो होगा आपका ये करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट Question बढ़ते हैं बच्चों, Question नंबर सेवनटीन, स्क्रू, स्क्रूगेज के सिद्धांत पर कार्य करता है। स्क्रूगेज मतलब किस सिद्धांत पर कार्य करता है? Screw gauge works on which theory, ऐसा पूछा जा रहा है बच्चों यहाँ पर। माइक्रोमीटरी, ठीक है, वर्नियर, पेंच, इनमें से कोई नहीं। बताइएगा आप लोग कौन सा ऑप्शन सही होगा बच्चों। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी करेक्ट होगा। ये जो हमारा स्क्रूगेज है बच्चों वो जो है पेंच पर ना, पेंच का जो सिस्टम होता है उसी पर ये वर्क करता है, तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट Question तरफ बढ़ते हैं बच्चों। कह रहा है कि 0.01 मिलीमीटर कितने माइक्रोन के बराबर होता है। अब इसको आपको खुद से चेंज करना है और चेंज करके मुझे बताना है, क्योंकि इसके बारे में हम डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। चलो नेक्स्ट Question तरफ बढ़ते हैं। Question नंबर 19, 0.001 में कितने सार्थक अंक हैं बच्चों? भैया बताओ इसमें कितने सार्थक अंक हैं। सार्थक अंकों की संख्या आपको बतानी है। तो बच्चों इसमें केवल और केवल एक ही सार्थक अंक होंगे ना, क्योंकि आपका जो दशमलव के बाद ये जो जीरो लगा है उसकी काउंटिंग यहाँ पर नहीं होगी ना। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा आपका वो करेक्ट हो जाएगा, ठीक है।
चलो नेक्स्ट Question की तरफ देखते हैं। Question number twenty zero point zero six five zero में सार्थक अंकों की संख्या, इसमें कितने सार्थक अंक बचाने हैं बच्चों? तो चार सार्थक अंक इसमें होंगे। दशमलव मतलब अंक के बाद जब जीरो पड़ता है तो उसकी वैल्यू होती है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो आपका क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा, चार सार्थक अंक होंगे। ठीक है, अगर आपको सार्थक अंक निकालना नहीं आता है, कोटिमान निकालना नहीं आता है, तो आप हमारे साथ शेयर करिएगा, हम उस पर वीडियो प्लान कर देंगे। बच्चों मेरी तबीयत थोड़ी सी ठीक नहीं है, बोलने में प्रॉब्लम हो रही है, इसलिए Question को बहुत अच्छे से एक्सप्लेन नहीं कर पा रहा हूँ। हो सकता है आपको कुछ Question कम समझ में आए हों तो आप मुझे बताइएगा, नेक्स्ट वीडियो में हम उसको ज़रूर ज़रूर कवर करेंगे। तो आज के इस वीडियो में जो हमने आपको 20 Question सॉल्व कराए हैं, हम ये जानना चाहेंगे इन 20 Question में से कितने Question आपको समझ में आए हैं और कितने Question आपको पहले से आ रहे थे, ज़रूर ज़रूर बताइएगा। बाकी ऐसे ही आप लोग पढ़ते रहिए, शानदार रहिए, मस्त रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिए। All the best.